हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, इससे मेरे आने वाली हर नई लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं peri peri chicken. Peri peri chicken बनाने के लिए मैंने ये आधा किलो चिकन लिया है, ब्रीस्ट का पार्ट लिया है मैंने, इसको मैंने डीप कट लगा लिया है। आप चाहे तो बोनलेस भी ले सकते हैं, मैंने विथ बोन लिया है, और आप चाहे तो लेग पीस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो पार्ट आपको चिकन के पसंद है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम Peri Peri Sauce बनाकर रेडी कर लेंगे। मैंने जार लिया है, इसमें मैं वन tblspn अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। अगर आपका अदरक लहसुन पिसा हुआ नहीं है तो आप अक्खे इस वक्त डाल लें जार में। ये मैंने एक सूखी मिर्ची को पानी में भिगो कर रखा था, ये काफ़ी तेज़ होती है इसलिए मैंने एक ही ली है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो दो या तीन भी ले सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा इसका पानी भी मैं डाल दूँगी। वन टीस्पून सिरका लिया है, वाइट Veneger, और वन टीस्पून मैंने Peprika powder लिया है। इससे कलर बहुत अच्छा आता है और ये काफ़ी तेज़ होती है, तो इसको भी आप हिसाब से डालें। मैंने वन टीस्पून लिया है। आप चाहें तो रेड बेल पेपर भी डाल सकते हैं इस वक्त, बट मैंने Peprika powder लिया है इसलिए मैं बेल पेपर नहीं डाल रही हूँ। और हाफ़ Lemon डालेंगे। कश्मीरी मिर्ची आप इस वक्त ऐड कर सकते हैं, उससे कलर अच्छा आ जाएगा, बट मैं उसको Marination में यूज़ करूँगी कश्मीरी मिर्ची को। टू टीस्पून इसमें Oil ऐड करेंगे और इसको हमें ग्राइंड कर लेना है। तो ये हमारा Peri Peri Sauce बनकर रेडी हो चुका है, देख सकते हैं आप। अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। तो ये Peri Peri Sauce जो हमने बनाया था इसको हम चिकन में डाल देंगे। आधा मैंने बचा कर रखा है Peri Peri Sauce, हम उसको बाद में यूज़ करेंगे। ये वन टीस्पून मैंने Black pepper powder लिया है, वन टीस्पून Salt लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। वन tblspn मैंने Maida लिया है, Maida ऑप्शनल है। वन टीस्पून कश्मीरी मिर्ची ली है और वन टीस्पून Origano लिया है। Origano डालने से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है Peri peri chicken का। बिल्कुल सिंपल मसाले जाते हैं इसमें, कोई ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं और टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है इसका। तो इनको हम मिक्स कर लेंगे। आपको कट्स में अच्छे से मसालों को मैरिनेट कर लेना है।
तो इसको मैंने मसाला लगा दिया है। आधे घंटे के लिए मैं इसको मैरिनेट होने के लिए रखूँगी और ये आधा पेरी पेरी मसाला हमने बचा लिया, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। आप इसे अवन में भी बना सकते हैं, फ्राई पैन में भी बना सकते हैं और ग्रिल भी कर सकते हैं। तो ये देखिए आधा घंटा हो चुका है, चिकन हमारी मैरिनेट हो चुकी है। मैं इसको पैन में फ्राई करने वाली हूँ। तो मैंने Oil डाल दिया है पैन में, Oil हमारा गर्म हो चुका। अब हम चिकन को रख देंगे, Oil में डाल देंगे। जो मसाला हमारा बचा हुआ है बोल में, उसको भी हम चिकन के ऊपर लगा देंगे। वेस्ट नहीं करना है आपको। अब लो फ्लेम पर इसको कवर करके पका लेंगे दस मिनट के लिए। तो दस मिनट हो चुके हैं, अब इसकी साइड को हम पलटी कर लेंगे। कवर हम इसलिए कर रहे हैं चिकन को क्योंकि बड़ा पीस है हमारी चिकन का और हम अवन में भी नहीं बना रहे हैं, पैन में बना रहे हैं, तो ये अच्छे तक गल जाए अंदर अंदर तक, इसलिए हम इसको कवर कर रहे हैं। तो अब इसकी साइड को पलटी करके इसको दस मिनट पकने देंगे, फ्लेम लो ही रखना है। टेन मिनट्स हो चुके हैं। अब जो हमने Peri Peri Sauce हमारा बचाया था, देखिए इस साइड से भी ये पक चुका है। अब जो हमने Peri Peri Sauce बचाया था उसको हम ब्रश से लगा लेंगे चिकन के ऊपर। अब इसकी साइड को हमें पलटी कर देना है। अब इस साइड पर भी हम मसाले को लगा देंगे, Peri Peri Sauce को। अच्छी तरीके से हर तर, हर जगह पर आपको लगाना है सॉस को। तो मुझे ये थोड़ा सा कच्चा लग रहा है, इसलिए मैं इसको फिर से कवर कर रही हूँ और लो फ्लेम पर पकने दूँगी। जब आपको लगे पक जाए आपका चिकन तो फुल फ्लेम पर इसकी दोनों साइडों को आप सेक लें ताकि क्रिस्पी हो जाए। और आप चाहें तो गैस पर इसको ग्रिल भी कर सकते हैं जाली पर रख के, उससे भी अच्छा फ्लेवर आएगा और क्रिस्पी हो जाएगा आपका चिकन। तो ये देखिए चिकन हमारा बनकर रेडी है, फ्राई हो चुका है। इसको हम डिश आउट कर लेते हैं।
तो डिश आउट कर लिया है हमने। हमारा Peri peri chicken बनकर रेडी हो चुका है। क्रिस्पी भी है और अंदर से सॉफ्ट भी है और जूसी भी है हमारा चिकन। ये मैंने फ्राइज़ लिए हैं, इनको मैंने फ्राई करके ऑयल में ब्लैक पेपर और सॉल्ट डाल दिया है इनके ऊपर। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।